السلام علیکم मैं ये सुटेंट इस निए दिए भूग केमेस्ट्री फॉर तैन टेन किलास तूट्र इस चौट्र नम्बर इस लिघ्वाइब है इस चाहिए पूर्ट हूर से एफ ये लेक्टर आप गफ़जिए इस पॉर्ट इस ये ये स्टूट्ट्र आम ज़ाते है इस अपूर्ट कास्टनर सेल स्ट्रू यहां पर दीखिए कास्टनर सेल जो है इसे जासे कि darauf है में सुडियम केलराइट को एक्रोलाइक केमिकल के तब यूज करते हैं सोडियम केलराइट के ना sites यह कैथोड यहां पर कास्टनर केलनर सेल है जब इसके दरी हम किलोरीन के स्टियार करते हैं स्टुडेंट्स तो यहां पर हम जो यूज करते हैं वह हम यूज करते हैं स्टुडेंट्स कौन सा यूज करते हैं सोडियम किलोराइड सोडियम किलोराइड का सोलेशन हम यहां से इ के दो आइंड को मॉलिकूल इइसमें करके बागी पीछे रियाथ partition होता है किलो इनओ के पास जाती है अब से पॉलिटीफ चाजो घृर जोवागशन और का mercury mercury का cathode बना वा बना होता है तो cathode जोh negative charge होता है sodium जब mercury के साथ reaction करती है तो sodium जब ip Baker के सास्थ होता है cathode मरकरी से reaction करेगी तो sodium जब IP के दरिये से soda cell का बना तो sodium गत्व sowar CODA Guardians abnorm होता है यहां पर graphite का blocks लगे होते हैं मलकरी के साथ reaction उए cathode मंनता है sodium amalgam जिसका formula होता है N A H G तो sodium amalgam इस pipe के दरी है इस soda cell के अंदर आ जाएगा यहाँ पर sodium amalgam है वो यहाँ पर water इंटर करते है water तो sodium amalgam जब water के साथ reaction करती है students तो तीन चीज़े produce करती है sodium hydroxide hydrogen gas और mercury को अलग कर देती है जो mercury अलग हो जाती है mercury इस pipe के निचे वाले pipe के दरी दुबारा moving हालत पर दुबारा इसीदा अपना process आई रखती है तो mercury continue process में रेती है पीछे सोडियम के लोराइट इंटर करते रहते हैं तो sodium continue mercury से मिलके sodium amalgam मनाती है यहाँ के N A H G मनाती है mercury का formula H G होता है sodium amalgam मनाती है sodium amalgam इस soda cell में आते रहती है de-neudel इसका नाम है यहाँ पर sodium amalgam जब उपर से pipe से आते रहती है तो water हम इंटर करते रहते है sodium amalgam जब water के साथ reaction करती है students तो 3 चीज़े produce करती है chemical equation दो देखे sodium amalgam जब वाटर के साथ reaction करती है कि बार का दालते हैं वाटर डिनुटर में डालते हैं सोडासे इसके अंदर वाटर मियाद इंटर करते हैं तो तीज देंदें प्रूडियुस करती है एक sodium hydroxide, hydrogen gas और mercury, mercury जो यह अलेदा हो जाते हैं, नीचे अले pipe के दरी, mercury यहाँ नीचे आलेगी, mercury जो बन के यह अलग होके इस pipe के दरी है, यह moving आलत में circulation करते रहेगी, और mercury जो है, sodium से contact करके दुबारा sodium amalgam बनाएगी, sodium amalgam इस pipe से अंदर आएगा, तो फिर यह दुबारा water selection करेगा, तो क्या है, तो इस तरद mercury अलग होते आएगी, और जब water selection करेगी, तो hydrogen gas बहाँ निकल जाएगी, sodium hydroxide जो है, students, वो इस pipe के दरी, यहाँ से बहाँ निकल sodium amalgam जब water के साथ reaction करती है, तो तीन चीज़े बनती है, क्या क्या बनती है, sodium hydroxide, hydrogen gas और mercury, mercury अलग होके नीचे वाले pipe के दरी है, यह moving हालत में लेती है, यह HG, जिसका mercury formula है, HG liquid form में होती है, mercury बोलते है, यह सही है, non-metal है, तो रिट टेविल के ग्रूप में है, यह सही है, त यह मिलती है, किसके साथ, sodium के साथ, sodium, sodium amalgam बनाएटी है, यह HG नीचे बाले pipe से ही है, continue निकलके, mercury pump के दरी है, HG जो है, mercury यह moving हालत में आते रहेगी, जो हम sodium को राइट इंटर करते रहेते हैं, तो किलोईन तो एनोट पर जाके, गेस बनके बहाँ निकलते रहेगी, और ज sodium, sodium amalgam, sodium amalgam, यह हम बनाएगी, sodium amalgam यह सुपर ही पाइप से, इस डिणुडर के अंदर आएगा, SodaCell में, यहां पर वार्टर इंटर करते हैं, तो वार्टर और sodium amalgam, sodium amalgam ऊपर साएगा, तो दोने रेक्शन करेंगे, water और sodium amalgam, sodium amalgam, जो ऊपर सा आता है, यह दोन आप सब्सक्राइब निकल जाएगी और यह मर्करी निकल निकल के आता रहेगा तो सोडियम अमलगम बनाएगा नीचे आएगा यहां से वाटर करेंगे तो वाटर सोडियम अमलगम कंटिनी रेक्शन करेंगे ती जीदे प्रोड्यूस होता रहेंगे हैडियों निकलते देगी और यहां से बहुत निकलते देगी और एच्जी मलकरी अलग होके नीचे आता रहेगा तो यहां से दाफिए नहीं कोने वाली सोडियम के साथ स सब्सक्राइब करता हैं को यह सोडियम आपकृषिण करते हैं कौन कौन सी सोडियम और ऑक्सायड वाट है रहा है निकल जाएगा लग और अलग होके नीचे आके यह कंटिनी रेक्शन करता रहेगी है सद्वाटर चूब शोडियोव हटाल कि वाटर रहंगे संदर वाटर कर रहेंगे वाटर कंटीनियू आमालकर यानिके और यह को डालते हैं और 100 बबर से आ रही होता यह पिर दिदर में आएगा सोडी वाटर के साथ कंटिन इंच्छन करेंगा फिर तिन चीजे प्रोडूइस हो करेंगी इस तरह पुरा प्रोसेस कंटिनूइट चलता रहे तो आप जब शांसर को लिखेंगे सबसे पर क्या करेंगे इसकी आप कास्टर सेल के हैटिन डालके स्क स्कुर्ण टिन डालके आप या लिखेंगे इस शर्यम कोई रचे लाट टिकल चैमिकल इंट इन चास्टर सेल थैना थैना चोरिंग एडियस मैट विट एद पर फिर लाटी अनौद तो टी सोड़ी सिट गलेंगे दो गैस होग एल्सिट से थालग अटॉर्ड विड़ी थि then sodium amalgam so sodium amalgam enter in the denudate soda cell and here we enter the water water the equipment sodium amalgam then but then this makes the three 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 compounds hydrogen gas sodium hydroxide and mercury so mercury comes from the bottom pipe and mercury continue react with sodium and sodium when you can mercury so this make the amalgam energy energy with water so this makes the continue three items who hydrogen gas sodium iodide oxide and mercury so this is the continent process of the personal cell उसके पाद यह इसी chemical equations लिक्किंग एस्टुएंस जैसे का हम ने नेलसन सिन्में पता दाए सोडियम को जाएट को में इंटर करते हैं तो सोडियम अलग हो जाते हैं किलोरीन का रेक्षिन होता है नोट पे हम हेड़िन डालिंग अनोट की किलोरीन जब अनोट पर रेक्षिन कर चलता है तो इस तरह से एक इस लिए टॉट फीट सब्सक्राइब निकल जाती है और शुट्यम आपकसाईड भी यहां से भाहर निकल जाएगा इस तरह से ओके अनुट भानिकल जाए तो इस तरह कंडिनी पॉसेच चलता लेगा सुच्छ इस भी वांट इस ए गुट आप वीडियों से कानी डॉंट फॉट इस पेल इकन लाइकन सब्सक्राइब मुडिया राइट आपने सिंद्ध रूम जो थैंक यू वेरी मुच्छ